हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि अपने घर पे होंगे, स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। मैं Varun Kishore property consultant amazing property से आपके लिए फिर एक प्लॉट लेकर आया हूं। लेकिन इस प्लॉट की जानकारी देने से पहले मैं आपसे यह गुजारिश करता हूं कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको इस प्लॉट के बारे में बता देता हूँ। ये जो सामने प्लॉट देख रहे हैं, ये प्लॉटिंग किया हुआ है, अपना खुद का प्लॉटिंग किया हुआ है। इसमें से आपको 12 फीट का रास्ता निकाल कर दिया जाएगा, जिसमें कि आपको प्लॉट का फेस पूरब और पश्चिम आमने सामने आपको मिलने वाला है। एक कट्ठे में आपको 38 से 40 फीट का front मिलने वाला है, पूरब से लीजिए या फिर पश्चिम से लीजिए। ये जो सामने एक देख रहे हैं, यहीं से एक 12 फीट का अंदर रास्ता गया हुआ है और ये एक दूसरा प्लॉट, दूसरा जो रास्ता निकाला गया है, ये टोटल ये देखिए, ये दूसरा रास्ता निकाला गया है, जिसमें आपको पूरब और पश्चिम दोनों तरफ से आपको फेस मिल जाएगा, जिसमें कि 38 फीट आपको front एक कट्ठे में मिलने वाला है। लोकेशन की मैं बात करूं तो ये प्लॉट आपको Lakhnibigha में पड़ने वाला है। Lakhnibigha अगर आप जानते होंगे तो ठीक है, नहीं जानते होंगे तो वही मैं बता देता हूँ। दानापुर रेलवे स्टेशन से पहले जो डीआरएम ऑफिस है, स्टेशन दानापुर रेलवे स्टेशन से पहले जो डीआरएम ऑफिस है, उसी के ठीक पश्चिम road गया हुआ है, जो कि Lakhnibigha की तरफ चला जाता है। उसी में ये आपको ये प्लॉट पड़ेगा। आप यहाँ से आप लोकेशन वीडियो के माध्यम से आप देख सकते हैं। सामने सत्विका का एक अपार्टमेंट ये देख रहे हैं, सामने ये बन रहा है, सत्विका ग्रीन्स करके। और यही रास्ता आगे जाके आईएसएम कॉलेज, जो मैनेजमेंट कॉलेज है, आगे जाके यहाँ से लगभग एक किलोमीटर पे आईएसएम कॉलेज पड़ जाता है। और वही रास्ता फिर आपको शिवाला के पास जाके निकल जाता है। आईएसएम कॉलेज से वो रास्ता आगे जाके सरारी गुमटी के पास जाके निकल जाता है। तो लोकेशन के हिसाब से काफ़ी अच्छा है। जो लोग मीडियम बजट के हैं, पटना में अपना मकान बनाना चाहते हैं, तो उनके लिए काफ़ी अच्छा प्लॉट होने वाला है। आप इसमें से आधा कट्ठा भी लेंगे तो 19-20 फीट front आपको आराम से मिल जाएगा। यहाँ से ये जो सामने बिल्डिंग देख रहे हैं, ये एक्वा सिटी बिल्डिंग है। एक्वा सिटी का जो अपार्टमेंट बन रहा है। और ये जो वाइट कलर का सामने आप बिल्डिंग देख रहे हैं, ये वीनस अपार्टमेंट है, जो कि आगे विजय सिंह यादव पथ से आया जाता है। और ये जो सामने Lakhnibigha वाला जो road है, ये भी आके जाके आ, आ, ये आपका एक्वा सिटी के पास से होते हुए विजय सिंह यादव पथ बेली road पे निकल जाता है। ये भी देख रहे हैं आसपास में काफ़ी अच्छा अपार्टमेंट और सोसाइटी डेवलप हो रहा है। तो अगर आप अभी इसमें मकान भी बना के रहना चाहेंगे तो अभी आप इसमें रह सकते हैं।
प्लॉटिंग काफ़ी अच्छा तरीके से किया गया है। इसमें से आप कॉर्नर प्लॉट भी अभी पूरा खाली है। दो आपको इसमें से चार कॉर्नर प्लॉट आगे से मिल जाएगा, जो कि दक्षिण और पूर्व का कॉर्नर होगा। एक तरफ़ से दक्षिण और पूर्व का कॉर्नर होगा और एक तरफ़ से पश्चिम और दक्षिण का कॉर्नर इसमें मिल जाएगा आपको। तो लोकेशन आप समझ गए होंगे, ये Lakhnibigha में सत्विका ग्रीन्स अपार्टमेंट के ठीक सामने ये प्लॉटिंग किया है। इसमें रास्ता मैं आपको समझा देना चाह रहा हूँ। ये जो आप सामने जब आप इस प्लॉट पे आएँगे तो एक यहाँ पे प्लांट लगा हुआ है जो कि मिक्सिंग का है, रोड कंस्ट्रक्शन का मिक्सिंग का प्लांट है। उसी के बगल से ये आप देख रहे हैं कि बाउंड्री किया हुआ है और उसी बाउंड्री वो सामने आप देख रहे हैं मेन पक्की सड़क है Lakhnibigha वाला, और उसी के बगल से ये सामने बाउंड्री के सटे हुए एक रोड अंदर आया हुआ है और वहाँ से एक जो ताड़ का पेड़ देख रहे हैं, ताड़ के पेड़ से थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और वहाँ से फिर दाहिने यानी पूरब की तरफ रास्ता बारह फीट का निकल जाता है। तो वही रास्ता आपको यहाँ प्लॉट तक चला आएगा, यानी यहाँ से मात्र 20 मीटर की दूरी पर वो आपको मिल जाएगा। और पूरा प्लॉट से ये पक्की सड़क का अगर हम लोग दूरी नापेंगे तो लगभग 100 मीटर के आसपास में पड़ने वाला है। तो काफ़ी अच्छा ये प्लॉट हो जाएगा आपके लिए। जो मीडियम बजट के लोग हैं जिनको कि बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते हैं और अपना पटना में मकान बनाना चाहते हैं, तो ये काफ़ी अच्छा Danapur Station भी यहाँ से लगभग तीन किलोमीटर के आसपास में आपको पड़ने वाला है। Danapur Station की दूरी यहाँ से तीन किलोमीटर पड़ेगी। सगुना मोड़ यहाँ से चार किलोमीटर की दूरी पर पड़ने वाला है। तो लोकेशन काफ़ी अच्छा है। इसी में आपको प्लॉटिंग करके एक कट्ठा, दो कट्ठा, आधा कट्ठा जो आप लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि ये प्लॉट आपको पसंद आएगा। इस प्लॉट से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो स्क्रीन पर दिए हुए number nine five seven six zero one nine five seven zero पर कॉल करके आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मेरे इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो के लिए मेरे चैनल पर बने रहें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।